नमस्कार मित्रों 91.2 मेगाहर्ट्ज़ की रेडियो तरंगों पर आप सुन रहे हैं उत्तराखण्ड मुक्त विश्वविद्यालय का सामुदायिक रेडियो Hello Haldwani. मैं डॉक्टर दिनेश चंद्र कांडपाल, सहायक प्राध्यापक, शिक्षा शास्त्र विद्या शाखा, और मेरे साथ हैं शिक्षा शास्त्र विद्या शाखा से डॉक्टर मनीषा पंत एवं श्रीमती भावना धोनी। आज हम चर्चा करेंगे राष्ट्रीय शिक्षा दिवस पर। जैसा कि हम सभी जानते हैं, राष्ट्रीय शिक्षा दिवस भारत के पहले शिक्षा मंत्री मौलाना अबुल कलाम आज़ाद के जन्म दिवस, जो कि आज 11 नवंबर के दिन ही हुआ था, के अवसर पर वर्ष 2008 से मनाया जा रहा है। इससे पहले ये दिन जो है वो अबुल कलाम आज़ाद के जयंती के रूप में मनाया जाता था। भारत सरकार के प्रयासों से ही वर्ष 2008 से राष्ट्रीय शिक्षा दिवस मनाने का निर्णय लिया गया और पहली बार वर्ष 2008 में राष्ट्रीय शिक्षा दिवस मनाया गया। राष्ट्रीय शिक्षा दिवस मनाने का उद्देश्य देश भर के शिक्षण संस्थानों में अध्ययनरत छात्र छात्राओं के मानसिक एवं नैतिक विकास के साथ साथ रोजगार परक पाठ्यक्रमों को शिक्षा से जोड़ना था, जिससे कि शिक्षा ग्रहण करने के बाद छात्र छात्राएँ आत्मनिर्भर बन सकें। प्राथमिक शिक्षा के क्षेत्र में मौलाना साहब ने छः से चौदह वर्ष के बच्चों हेतु तो अनिवार्य शिक्षा का प्रावधान किया। और राष्ट्रीय शिक्षा दिवस की जो थीम है इस वर्ष हमारे 2023 की, वो है to invest in people prioritise education, जिसका अर्थ है कि लोगों में निवेश करने के लिए शिक्षा को प्राथमिकता देना, यानी कि जो निवेश हम कर रहे हैं अगर हम शिक्षा में करेंगे तो उससे जो है हमारा समाज और हमारा देश प्रगति कर सकेगा। क्योंकि यह दिवस जो है वो मौलाना साहब के जन्म दिवस के रूप में मनाया जा रहा है, तो उनका एक सूक्ष्म जीवन परिचय के बारे में मैं मनीषा जी से निवेदन करूँगा कि मनीषा जी आप बताएँ कि उनका जीवन क्या क्या रहा।
जैसा कि सर ने आपको बताया कि राष्ट्रीय शिक्षा दिवस हम 11 नवंबर को मनाते हैं तो राष्ट्रीय शिक्षा दिवस जो है मौलाना अबुल कलाम आज़ाद जी के जन्म दिवस को राष्ट्रीय शिक्षा दिवस के रूप में मनाया जाता है। तो मौलाना अबुल कलाम आज़ाद जी के संक्षिप्त जीवन परिचय को मैं आपके सामने रख रही हूँ। मौलाना साहब का जन्म 11 नवंबर 1888 को मक्का में हुआ था। मौलाना अबुल कलाम आज़ाद जी एक प्रसिद्ध भारतीय मुस्लिम विद्वान थे। वे कवि, लेखक, पत्रकार और स्वतंत्रता सेनानी थे। 11 वर्ष की आयु में इनकी माता का निधन हो गया था। तेरह वर्ष की आयु में इनका विवाह जुलेखा बेगम से हुआ। मौलाना अबुल कलाम आज़ाद जी दर्शन एवं गणित की शिक्षा में इन्हें विशेष रुचि थी। वे देवबंदी विचारधारा से प्रभावित थे। भारतीय स्वतंत्रता संग्राम में उन्होंने बहुत बढ़ चढ़ कर हिस्सा लिया था, जिसमें 1940 से लेकर 1945 के बीच वे भारतीय राष्ट्रीय कांग्रेस के अध्यक्ष भी रहे। इसी दौरान भारत छोड़ो आंदोलन आरंभ हुआ और कांग्रेस के अन्य नेताओं के साथ तीन दिन तक इन्होंने जेल में बिताए। खिलाफत आंदोलन में भी इनकी अहम भूमिका रही। उन्नीस में आज़ादी के उपरांत कलाम साहब स्वतंत्र भारत के पहले शिक्षा मंत्री बने।
उसके बाद उन्नीस सौ बावन में लोकसभा चुनाव में वे रामपुर, उत्तर प्रदेश से लोकसभा के सदस्य भी रहे। 1956 में विश्वविद्यालय अनुदान आयोग की स्थापना की गई इनके द्वारा। साथ ही उन्होंने देश के प्रथम आईआईटी संस्थान की स्थापना भी की। मौलाना साहब अरबी के, फारसी के, हिंदी, अंग्रेज़ी, उर्दू एवं बांग्ला भाषा के अच्छे जानकार थे। अपने इसी भाषा कौशल के प्रयोग से ही उन्होंने विभिन्न क्षेत्रों के तकनीकी शब्दों का हिंदी में बड़े पैमाने पर संग्रह किया। मौलाना साहब के कई महत्वपूर्ण बोर्ड एवं आयोगों का गठन किया, जिनमें से विश्वविद्यालय अनुदान आयोग AICTE All India Council of Technical Education, IIT Kharagpur आदि प्रमुख कई ऐसे संस्थान हैं जिनकी स्थापना मौलाना साहब ने की। उन्नीस में मौलाना अबुल कलाम आज़ाद साहब के इन्हीं उल्लेखनीय कार्यों को देखते हुए उन्हें भारत रत्न पुरस्कार से सम्मानित किया गया। ईस्टर्न लर्निंग एंड लिटरेचर में इन्होंने रिसर्च को बढ़ावा दिया और इसके साथ ही कई ऐसे जो महत्वपूर्ण संस्थान हैं जो कि मौलाना साहब के नाम से जिनको संचालित किया जाता है, आज भी हमारे देश में जितने भी हमारे जो उच्च शिक्षण संस्थान हैं, आईआईटीज़ हैं और विश्वविद्यालय अनुदान आयोग है, इन सभी की स्थापना का श्रेय मौलाना साहब को जाता है। तो हमारे देश में जितने भी मौलाना साहब के नाम से कई संस्थान संचालित किए गए हैं, जिनके विषय में आप दिनेश कांडपाल सर से जानेंगे। धन्यवाद।
हाँ मैं उनके संस्थान के बारे में अभी आपको बताऊँ कि उनके नाम से कौन कौन से संस्थान है। इससे पहले मैं भावना जी जी हमारे बीच में उपस्थित हैं, उनसे कहूँगा कि जो विशेष शिक्षा में क्या क्या अभी क्योंकि हम राष्ट्रीय शिक्षा दिवस मना रहे हैं तो अभी विशेष शिक्षा का भी बहुत महत्व है और विशेष शिक्षा का जो संबंध है वो समावेशी शिक्षा से है तो उस बारे में भावना जी कुछ अपने विचार रखेंगी। हाँ भावना जी प्लीज़।
विशेष शिक्षा की हम अगर बात करें तो कि भारत में इसकी शुरुआत कैसे हुई? तो अगर 1880 में जो क्रिश्चियन मिशनरीज थी, उन्होंने इसकी शुरुआत की और एक चैरिटी मॉडल के रूप में। चैरिटी मतलब कि जैसे कि उन्होंने अनाथालयों में या जो चर्च है वहाँ पे इन लोगों के लिए काम किया। और अगर हम औपचारिक शिक्षा की बात करते हैं तो औपचारिक शिक्षा में जो हमारे ब्लाइंड बच्चे हैं, उनके लिए जो एजुकेशनल इंस्टीट्यूशन खुला वो अठारह में खुला, जो हमारे दृष्टिबाधित बच्चे हैं। और जो डेफ हैं या श्रवण बाधित बच्चे होते हैं उनके लिए अठारह में और जो हमारे इंटेलेक्चुअल डिसेबल्ड बच्चे, बौद्धिक अक्षम, उनको पढ़ाने के लिए जो एजुकेशनल इंस्टीट्यूशन खुले वो खुला उन्नीस में। तो इस तरह से ये जो एक फॉर्मल एजुकेशन की, एक औपचारिक शिक्षा की यहाँ से शुरुआत हुई। और एसएनडीटी मुंबई है जो सबसे पहले 1977 से इस फ़ील्ड में काम कर रहा है। फिर उसके बाद अगर इस जर्नी को हम कहते हैं तो ये धीरे धीरे आगे बढ़ी। उन्नीस में आरसीआई का गठन हुआ जो पुनर्वास के क्षेत्र में रजिस्ट्रेशन देना, इनके लिए कोर्स बनाना, इस फ़ील्ड में काम करता। मतलब ये क्रांति थी। आरसीआई का जो गठन है वो विशेष शिक्षा के क्षेत्र में। एक तरह से इसको फॉर्मल और इसे आप कहेंगे कि सिस्टमेटिक वे जो प्रदान किया वो आरसीआई ने किया। इसके बाद 1995 में पीडब्ल्यूडी एक्ट आया, उसके बाद 1999 में एनटी एक्ट, फिर 2000 में एसएससी, 2006 में national policy for person with special need, ये पहली नेशनल पॉलिसी थी जो विशेष बच्चों के लिए आई, क्योंकि इससे पहले जितनी भी पॉलिसीज़ थी उसमें सिर्फ़ इनके बारे में छोटे छोटे से जो पॉइंट थे वो मेंशन किए जाते थे, कोई एक विशेष मतलब सिर्फ़ दिव्यांग लोगों के लिए कोई पॉलिसी नहीं थी। लेकिन जो 2006 की थी वो जो पॉलिसी थी वो दिव्यांगजनों की ही एजुकेशन पॉलिसी थी। 2009 में आरटीई आया, ये भी हमारे यहाँ क्योंकि राइट टू एजुकेशन के अधिकार है, ऐसा नहीं है कि दिव्यांग बच्चों के लिए बोला, लेकिन उन्होंने बोला कि सभी को शिक्षा का अधिकार है, तो सब में यानी कि सारे बच्चे इंक्लूड हो गए। और उसके बाद जो अभी आया 2006 में right to person with disability act 2016, इसने तो एक क्रांति ला दी कि इस शिक्षा को जो हमारी जर्नी शुरू हमने की थी वो यहाँ तक आई और काफ़ी इसमें बदलाव किए गए। जैसे हमारी दिव्यांगताएं थी, इसमें इक्कीस दिव्यांगताओं को शामिल किया कि उन पे हम काम करेंगे, उनकी शिक्षा के, उनके रिहेबिलिटेशन, उनके पुनर्वास के लिए हम काम करेंगे। और उसके बाद जो अभी 2020 में हमारी न्यू एजुकेशन पॉलिसी आई, उसने भी आरपीडब्ल्यूडी एक्ट की जितनी बातें हैं जो दिव्यांगताओं के एजुकेशन, उनके पुनर्वास के लिए काम करती है, उसको अपनी इस पॉलिसी में इंक्लूड किया। जहाँ तक हम समावेशन कहते हैं तो ये जो पूरी यात्रा है ये समावेशन के लिए ही है, क्योंकि अभी तक था कि हम इन्हें ले लें, मतलब जैसे कहते हैं ना कि सभी के लिए, सभी को शिक्षा का अधिकार है। हम बात करते थे कि सबको शिक्षा का समान अधिकार है, लेकिन समानता की जब हम बात करते हैं तो हम क्या ये मानते हैं कि हर बच्चा समान है? समान से पहले आता है इक्विटी, क्वालिटी से पहले इक्विटी यानी समता। समता का अर्थ होता है अधिकार देना कि उस बच्चे को उसकी जो कमियाँ हैं या उसकी जो स्ट्रेंथ और वीकनेस है उसके अकॉर्डिंग उसको वो अधिकार देना। तो वो अधिकार दिया गया तब वो बच्चा इक्वल हुआ। इक्वल हुआ तो उसको क्या मिली? उसको अपॉर्चुनिटीज मिली, उसकी एसेसिबिलिटी बढ़ी। तो यही इंक्लूजन है। तो जहाँ तक हम बात करते हैं समावेशन, इन्हीं यात्राओं के द्वारा, इन्हीं पॉलिसी, इन्हीं एक्ट के द्वारा, इन्हीं संस्थानों के द्वारा ये यात्रा समावेशन तक पहुँची। और एक चीज और है कांडपाल जी कि अभी इस फील्ड में पहले सात थे, अभी दिव्यांगता के फील्ड में नौ राष्ट्रीय संस्थान काम कर रहे हैं जो अलग अलग दिव्यांगताओं पे काम करते हैं कि उनके कोर्स के लिए, जैसे हम ही करा रहे हैं उत्तराखंड ओपन यूनिवर्सिटी, हम बीएड कराते हैं चार स्पेशलाइजेशन में।
जी। हम्म बीएड करा। तो अलग अलग राज्यों में मैम होंगे
हाँ, ये सारे अलग अलग राज्यों में है, पूरी नौ है ऑल इंडिया मतलब फैल, जैसे देहरादून हमारे यहाँ निप जो यहाँ पे है निपवेट यही है जो भी, हाँ हाँ एन आई वी एच, और जब आप जिसे आप निपवेट कहते हैं, ठीक है, तो नेशनल इंस्टीट्यूट है हमारे देहरादून में है।
हम्म। देहरादून में है। हाँ। पहले एन आई बी एच जिसका नाम। हम्म। हम्म हम्म हम्म। तो तो राष्ट्र तो राष्ट्रीय स्तर के।
हाँ, राष्ट्रीय स्तर का है दृष्टिबाधित बच्चों के लिए।
बहुत अच्छा है। मैम आपने काफ़ी कुछ बताया कि विशेष शिक्षा में क्या क्या काम हुए हैं शिक्षा दिवस के अवसर पर। तो मैं मौलाना अबुल कलाम आज़ाद जी के, क्योंकि उनका इतना बड़ा नाम था तो उनके सम्मान में बहुत सारे संस्थान हमारे देश में खोले गए जो राष्ट्रीय स्तर के हैं।
हाँ।
तो कुछ आपके सामने रखना चाहूँगा कि वो कौन कौन संस्थान है। जैसे कि नई दिल्ली में मौलाना आज़ाद मेडिकल कॉलेज, सब जानते हैं, बहुत बड़ा संस्थान है। भोपाल में मौलाना आज़ाद राष्ट्रीय प्रौद्योगिकी संस्थान, हैदराबाद में है मौलाना आज़ाद जी राष्ट्रीय उर्दू विश्वविद्यालय, दिल्ली में Maulana Azad centre for elementary and social education, Maulana Azad college and Maulana Abul Kalam Azad एशियाई अध्ययन संस्थान भी जो है ये दिल्ली में ही है। कोलकाता में है मौलाना अबुल कलाम आज़ाद प्रौद्योगिकी विश्वविद्यालय। अलीगढ़ में हम सब जानते हैं कि अलीगढ़ मुस्लिम मुस्लिम विश्वविद्यालय है। जम्मू में मौलाना आज़ाद जी के नाम से एक स्टेडियम है और जो अभी दिल्ली में मौलाना जी का जो निवास स्थान था उसको एक संग्रहालय बनाया गया है, जिसको मौलाना आज़ाद संग्रहालय कहा जाता है। और इसके साथ साथ उन्होंने जो है फाइन आर्ट के विकास के लिए भी बहुत सारे काम किया और तीन संस्थान उन्होंने खुलवाए, जिसके संगीत नाटक अकादमी है, साहित्य अकादमी है और ललित कला अकादमी है। तो उनके जो के कार्य हैं वो बहुत अधिक हैं, इसकी चर्चा हम करते रहेंगे। और आज के लिए इतने रखते हैं। आप सभी को राष्ट्रीय शिक्षा दिवस की
बहुत बहुत बधाई,
हाँ हाँ
शुभकामना एवं
शुभकामनाएँ।
दीपावली के
दीपोत्सव दीपावली की आप सबको
दीपावली की
आप सभी को
हार्दिक
बहुत बहुत
हार्दिक शुभकामनाएं।
शुभकामना।
शुभकामनाएँ।
आपका जीवन सुखमय हो और ये कामना है हमारी आप सबसे। धन्यवाद।